हे गाइस, अगेन सभी का वेलकम है वाई ई टी के एडिटोरियल क्लास में। मैं हूं आपका होस्ट अमन बहल। आज सुबह के सेकंड एडिटोरियल को अपने डिस्कस करेंगे। फेल्ड बाय फायर इसका टाइटल है। बहुत ही सैडनिंग इवेंट के ऊपर बेस्ड है, दुखद घटना के ऊपर बेस्ड है, लेकिन इसको पढ़ना ज़रूरी है ताकि हमारे लेसन्स जो हैं हम सीख सकें इस घटना से भी। अ, हमारा पढ़ने का अंदाज वही रहेगा। मैं हर लाइन में से ग्रामर रूल्स और वोकैब को अलग करूँगा ताकि एसएससी, बैंक्स और यूपीएससी के लिए आपको प्रिपेयर करने में हेल्प मिले। आज जो भी ग्रामर और वोकैब आप सीखेंगे इस क्विज़ पे आप अप्लाई करेंगे। हैंड मेड क्विज, क्विज़ होता है ये, मैं अपने मन से बनाता हूँ इसको ताकि आप इसमें से कुछ सीखो, है ना। तो सबको ट्राई करना है इसको। वीडियो के लास्ट में मैं इसको लाइव सोल्यूशन करवाऊंगा, अच्छे लेवल का क्विज है। शुरू करें? चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। फोकस से देखना पूरी वीडियो को एक सिटिंग में। कह रहे फेल्ट बाय फायर, मारे गए आग के द्वारा। अब ये मारे गए वर्ड कहाँ से आया? फेल। ये फेल और फॉल दो वर्ब्स होती हैं। आपको मैंने कई बार समझाया इनके बीच का डिफरेंस भी। फॉल का मतलब होता है गिर जाना, फेल का मतलब होता है गिरा देना, और फेल का दूसरा मीनिंग होता है किसी को मार देना। जैसे गिरा देते हो तो मार देते हो ना, ऐसे भी याद रखो आप। तो किसी को मारना या किसी को गिराना। कह रहे मारे गए वो लोग, किल हुए वो लोग, और किसके द्वारा? आग के द्वारा, फायर के द्वारा। समझ गए? अब देखो बात किसकी कर रहा है। कह रहा है on new born deaths in Maharashtra hospital. बात कर रहा है नए नए बच्चों की डेथ्स की। न्यू बॉर्न मतलब आजकल में ही पैदा हुए ऐसे बच्चों की मौतों की हुई है जो महाराष्ट्र के एक हॉस्पिटल के अंदर। अब इसके टाइटल पैराग्राफ की तरफ बढ़ेंगे, देखें क्या कहना चाह रहा है। लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियोस हेल्पफुल लगती हैं, बहुत सपोर्ट करती हैं आपको आपकी पढ़ाई में, तो ज़रूर से आप इन वीडियोस को भी सपोर्ट करें अपने लाइक्स और शेयर्स के ज़रिए, है ना। आपके लाइक से मेरा मोटिवेशन भी बढ़ता है और वीडियोस को रीच भी मिलती है। कह रहे to avoid another Bhandara like hospital inferno, governments must address underlying causes. कह रहे अवॉइड करने के लिए, टू अवॉइड, अवॉइड करना मतलब किसी चीज़ को टालना, अवॉइड करना, बचना, है ना, रोकना, प्रिवेंट करना। कह रहा है ऐसे एक और भंडारा लाइक हॉस्पिटल इन्फर्नो को अवॉइड करने के लिए, इन्फर्नो का मतलब होता है दोजख, हेल, नर्क, है ना। तो कह रहे भंडारा हॉस्पिटल जैसे एक और इन्फर्नो को या ऐसी नरक की आग को अवॉइड करने के लिए, उससे बचने के लिए क्या करना चाहिए? गवर्नमेंट्स को एड्रेस करना चाहिए, सरकारों को संबोधित करना चाहिए, हल लाना चाहिए अंडरलाइंग कॉजेज़ का, ऐसे कारणों का जो अंडरलाई कर रहे हैं, जो अंदर छुपे हुए हैं।
देखो भंडारा नाम की जगह पे घटना हुई है। इन्फर्नो का मतलब होता है ऐसी आग जैसी नर्क की आग होती है ना, तो यहाँ पे आग लगने की घटना हुई थी। तो कह रहा है ऐसी आग लगने की घटनाओं को अवॉइड करने के लिए सरकारों को ऐसे कॉजेज़ पे विचार करना है, ऐसे कारणों पर एड्रेस करना है जो अंडरलाइंग है, जो हमें दिखाई नहीं दे रहे लेकिन अंदर छुपे हुए हैं, इन आग के पीछे ऐसे कारण भी होते हैं। अब समझे सेंटेंस को। सेंटेंस का सब्जेक्ट है गवर्नमेंट्स, वर्ब है मस्ट एड्रेस। अब वर्ड्स देख लेते हैं सारे जो जो अपने पास आए हैं। अंडरलाई, इस वर्ड को मैंने आपको ऐसे ही समझाया ब्रेक करके। लाई मतलब लेटना, अंडर मतलब नीचे, कोई चीज़ जो दूसरी चीज़ के नीचे छुपी हुई है, लेटी हुई है। अंडरलाई का मतलब यही होता है नीचे छुपी हुई चीज़ जो आपको दिखाई ना दे रही हो, है ना। हिडन हो, इनहेरेंट हो, लेटेंट हो, फंडामेंटल हो, जो बेसिक में हो, आधार में हो, आपको दिखाई ना दे रही हो, आपको उसकी तरफ गौर करना पड़े, है ना, अंडरलाइन। अवॉइड का मतलब होता है बचना, इसके सिनोनिम देख लेना। इन्फर्नो का मतलब होता है नरक की आग, हेल बोल दो, हेल फायर बोल दो। इसके लिए एक और अच्छा वर्ड है अपने पास, परगेटरी। परगेटरी एक अनकंट्रोल्ड फायर, परगेटरी, है ना। चलिए अब एक समरी देता हूँ आपको, आपको मालूम चले किस बारे में लिखा हुआ है। देखो भंडारा नाम का एक डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र में, वहाँ पे एक हॉस्पिटल में लग गई आग। आग कहाँ लगी? आईसीयू में। कौन सा आईसीयू? जहाँ पे बच्चों को रखा गया था, न्यू बॉर्न बच्चों को, दो दिन के, चार दिन के, छः दिन के। उस आईसीयू में दस बच्चों की जल के मौत हो गई। अपना Editorial क्या कह रहा है? कह रहा है ये तब तक होगा जब तक हमारी सरकारें जग करके एक बिल्डिंग सेफ्टी कोड बनाएंगी नहीं और उसको अच्छे से इन्फोर्स नहीं करेंगी। कह रहा है आप ऐसा कोड बना दो ना आज ही जिसको उल्लंघन करने पे हॉस्पिटल्स को बड़ा फाइन देना पड़े। कह रहा है जिस दिन आप ऐसा बनाओगे ना, ये सारे हॉस्पिटल्स, सारे सिनेमाघर लाइन में लग जाएंगे, सब के सब लोग फायर सेफ्टी के नियमों का पालन करेंगे और ऐसी आग की घटनाओं को आगे होने से रोका जा सकेगा। समझ गए ना? बिल्कुल सिंपल हिंदी में आपको बता रहा हूँ, इन घटनाओं को कैसे रोकना है बता रहा है हमें। आज के Editorial की समरी ये है, टोन हो गई अपनी सजेस्टिव, सरकार को सजेशन दे रहा है, हिदायत दे रहा है, तो सजेस्टिव इसकी टोन है। शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप एसएससी, यूपीएससी, बैंक्स, रेलवेज की प्रिपरेशन कर रहे हो और चाहते हो इंग्लिश में इस बार ना केवल कट ऑफ क्लियर हो बल्कि दस बारह मार्क्स ज़्यादा भी आए, तो आपको क्या करना है, अपने बेसिक्स बिल्ड करने हैं और ये आप करेंगे होम पेज पे रखी हुई इस प्लेलिस्ट के जरिए। चैनल के होम पेज पे जाएं, नीचे जाके स्क्रॉल करके complete English grammar for all competitive exams की प्लेलिस्ट को फॉलो करें। इसमें इकतीस वीडियोज आ चुकी हैं, कल इकतीसवां पार्ट मैंने डाला था। पार्ट जीरो से पार्ट इकतीस तक आपको चलाना है, पूरे फोकस के साथ दो वीक में इसको पूरा करना है। आप इसको पूरा करते ही अपना बेस बिल्ड कर लोगे और कट ऑफ से कुछ ज़्यादा नंबर्स अपने आप आपके आने लगेंगे, है ना।
इन्हीं के नीचे आपको मिलेंगी प्रीमियम कंटेंट की दो वीडियोस प्लेलिस्ट, जिसमें एसएससी और बैंक्स में कैसे पेपर को सॉल्व करना है मैं आपको समझाता हूँ। Cloze test, P Q R S, R C, है ना, सेंटेंस अरेंजमेंट। तो इन दोनों वीडियोस को, प्लेलिस्ट को देखने के लिए आप मेंबर बन सकते हैं। मेंबर बनने के लिए ज्वाइन बटन पर प्रेस करें, अपना छोटा सा कंट्रीब्यूशन दें और membership को ज्वाइन करें। एसएससी और बैंक्स दोनों के लिए अलग अलग वीडियोज आती हैं मेंबर्स के लिए, है ना। चलिए शुरू करते हैं। कह the deadly fire that snuffed out the lives of 10 infants in the Bhandara District General Hospital in Maharashtra is a shocking reminder that safety norms in several medical facilities in India do not pass muster. Sentence लंबा है, ग्रामर रिच है, वोकैब ध्यान से देखना। करे जो डेडली फायर थी, जो लीथल जानलेवा जो है ना आग थी, डेडली मतलब जो जानलेवा हो, जो डेथ करवा दे। करे जानलेवा जो आग थी ना, अच्छा कौन सी आग थी? जिसने स्नफ आउट कर दिया, जिसने छीन लिया, जिसने मार दिया, और किसको भाई? जिंदगियों को, जानों को। अच्छा किसकी? दस इन्फेंट्स की, दस छोटे छोटे बच्चों की। और कहाँ पे हुआ है काम? भंडारा डिस्ट्रिक्ट में, उसके जनरल हॉस्पिटल में, महाराष्ट्र के। कह रहा है ये जो डेडली फायर थी ना, जिसने ऐसा काम किया है, कह रहे ये डेडली फायर जो है ना इज़, ये है एक बहुत ही शॉकिंग रिमाइंडर, एक बहुत ही शॉक करने वाला जो है रिमाइंडर, आपको याद दिलाए, है ना, रिमाइंडर। और रिमाइंडर इस चीज़ का वो ये कि जो सेफ्टी नॉर्म्स है ना, बहुत सारी मेडिकल फैसिलिटीज़ में इंडिया में, बहुत सारे मेडिकल हॉस्पिटल्स में इंडिया में, वो पास मस्टर नहीं करती है, वो स्टैंडर्ड की नहीं है। समझे सेंटेंस को? एक बार रिपीट कर रहा हूँ मैं, फिर वर्ड्स देखेंगे। कह रहे जो फायर है जिसने दस जिंदगियों को ले लिया बच्चों की, इस महाराष्ट्र के इस हॉस्पिटल में, इस डिस्ट्रिक्ट के। कह रहे ये रिमाइंडर है कि हमारे देश में अभी भी सेफ्टी नॉर्म्स जो हैं बहुत सारे हॉस्पिटल्स में पास मस्टर नहीं करती हैं, अभी भी वो स्टैंडर्ड्स के हिसाब से नहीं है। अब आओ इसमें देखने वाली चीज़ें। सब्जेक्ट वर्ब को मिलाओगे, डेडली फायर की वर्ब है इज, दैट की वर्ब है स्नफ्ड आउट, सेफ्टी नॉर्म्स की वर्ब है पास मस्टर। अगर सब्जेक्ट वर्ब नहीं मिला ना तो सेंटेंस में पक जाएगी खिचड़ी बीरबल वाली, है ना, तो वो नहीं पकानी है अपने को, सेंटेंस को ब्रेक करके समझना है और आगे बढ़ना है। तो सब्जेक्ट वर्ब को जो माइंड करें। अब देखो देखने वाली चीज़ें, स्नफ आउट। देखिए स्नफ आउट का मतलब होता है किसी को मार देना, किसी को किल कर देना, किसी से छुटकारा पा लेना और डू इन करना, इसका मतलब ये होता है किसी को मारना। ये डू इन नाम की फ्रेजल वर्ब को नोट करें, 2015 और 2018 दोनों के एसएससी पेपर में प्री में पूछी गई, इनको ध्यान करें, नोट करें। आ, पास मस्टर का मतलब होता है खरा उतरना। हर वो चीज़ पास मस्टर करेगी जो आपके क्राइटेरियन पे खरा उतरे, कोई आपकी अप्रूवल से मीट करे, मेजर अप करे या सफाइस करे। मेजर अप का मतलब यही होता है आपने कोई क्राइटेरिया रखा, उसके ऊपर कोई चीज़ खरी उतरी, हर वो चीज़ जो खरी उतरेगी वो मेजर अप करेगी और पास मस्टर करेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। वोकैबुलरी रिच है आज, है ना।
कह रहे the parents of the babies who perished in the sick newborn unit have been plunged into a lifetime of trauma. अब ये माँ बाप की बात कर रहा है, कह रहे जो पेरेंट्स हैं ना इन बच्चों के, जो बेबीज़ के माँ बाप हैं, और वो बच्चे जो पेरिश हो गए, वो बच्चे जो मर गए इस सिक न्यूबॉर्न यूनिट में, इस यूनिट के अंदर जिसमें नए न्यू बॉर्न बच्चे जो सिक होते थे उनको रखा जाता था, ये सब के सब बच्चे बीमार ही थे ना पैदा होने के बाद। कह रहे इन सब बच्चों के माँ बाप जो है ना, जो बच्चे सब मर गए हैं, पेरिश हुए हैं, जिनकी डेथ हो गई है इस यूनिट के अंदर, कह रहे माँ बाप को प्लंज किया जा चुका है, हैव बीन प्लंज्ड इनटू, इनको धकेला जा चुका है एक लाइफ टाइम में, एक पूरी उम्र की ट्रॉमा में, जो है अपने आप की एक यातना में। ट्रॉमा होती है सफरिंग, आप बहुत सोचते हो, परेशान होते हो, है ना, ज़िंदगी भर आपको परेशानी रहती है, वो रहती है ट्रॉमा। तो अगर इन बच्चों के माँ बाप को ज़िंदगी भर के लिए प्लंज कर दिया गया है, थ्रो कर दिया गया है, धक्का मार दिया गया है एक लाइफ टाइम की ट्रॉमा में। अब आ जाओ उसमें देखने वाले वर्ड्स। पेरिश का मतलब है डाई करना, मर जाना, सकम करना या पास अवे होना। अगर कोई चीज़ पेरिश होती है ना तो समझ लो उस चीज़ का वक्त ख़त्म हो गया है, अब वो चीज़ जो है ख़त्म हो गई है, पास अवे कर गई है। प्लंज का मतलब धक्का मारना या किसी चीज़ को डुबोना। अगर आप प्लंज कर रहे हो ना किसी बंदे को, तो आप उसको पकड़ के या तो किसी को पानी वानी में डुबो रहे हो या किसी को थ्रो कर रहे हो, है ना। चलिए, कह रहा some of the victims a few just days old have been brought to the hospital for better care from smaller health facilities. Seven had a providential escape. अब ये पूरी कहानी सी बता रहा है। कह रहा कुछ एक जो विक्टिम्स है ना, कुछ एक जो ये शिकार थे, जो बच्चे थे जिनकी डेथ्स हुई हैं, कह रहा जो बिल्कुल just a few days old थे, कोई एक दिन पुराना था, कोई दो दिन का था, कोई पाँच दिन का था। कह रहा इनको लाया गया था, हैड बीन ब्रॉट, इनको लाया गया था इस हॉस्पिटल में, टू द हॉस्पिटल, और किसके लिए, बेटर केयर के लिए, और कहाँ से, स्मॉलर हेल्थ फैसिलिटीज से, है ना। तो इनको अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज से स्मॉलर हेल्थ फैसिलिटीज जो है ना उससे बेटर केयर मिले, इसलिए इस हॉस्पिटल में लाया गया था। किसी क्लिनिक में होंगे पहले, बाद, बाद में इनको बड़े हॉस्पिटल में लाया गया। अच्छा, सात जो थे ना इनमें से इनके पास एक स्केप रहा, ये बच गए। और कैसे बचे, कैसे स्केप से बचे, प्रोविडेंशियल स्केप से। प्रोविडेंशियल का मतलब होता है जो डिवाइन हो, जिसको देख के लगे ये कुदरती है, भगवान ने किया है, एक्सीडेंटल है, बहुत ही ऑस्पिशियस है, बहुत ही शगुन भरा है, समझ गए ना। तो अगर कई बच्चों को लाया गया था छोटे मोटे क्लिनिक से ताकि उनको अच्छी हेल्थ फैसिलिटी मिले, जो ये मरे हैं ना, जो विक्टिम्स हैं बेचारे। और अगर इनमें से सात जो थे ना, इनको स्केप मिला, ये कैसे बचे, बस भगवान की दया से बचे, प्रोविडेंशियल इनका स्केप था, समझ गए। प्रोविडेंशियल वर्ड को नोट कर लेना, हर वो चीज़ जिसका, जिसके पीछे कोई लॉजिक ना हो, है ना, आपको लगे बस भगवान ने किया है, डिवाइन है, ऑस्पिशियस है, शगुन भरी है।
कह रहे there are reports of poorly trained staff failing to respond adequately. कह रहा ऐसी भी रिपोर्ट्स हैं हमारे पास, देयर आर रिपोर्ट्स, और किस चीज़ की? खराब तरीके से ट्रेंड स्टाफ की। और कौन सा स्टाफ जो फेल कर गया रिस्पॉन्ड करने में, प्रतिक्रिया देने में एडिक्वेटली, पर्याप्त रूप से। तो ऐसी रिपोर्ट्स भी हमारे पास हैं कि स्टाफ ने सही वक्त पे और सही तरीके से रिस्पॉन्ड नहीं किया, आग को बुझाने का काम नहीं किया। समझ गए ना? कह रहे the terrible blaze joins the long list of such accidents recorded in government and private hospitals, underscoring a painful reality. इतना ही पढ़ेंगे, लंबा सेंटेंस है। कह रहे जो टेरिबल ब्लेज है ना, ये बहुत ही खतरनाक सी आग है। ब्लेज का मतलब क्या होता है? फायर। इसके लिए एक वर्ड है अपने पास कन्फ्लैग्रेशन, है ना, वाइल्ड फायर भी बोल सकते हो, ऐसी आग जिस पे काबू ना पाया जा सके। और हमने एक वर्ड ऊपर देखा था इन्फर्नो, उसको भी नोट कर देता हूं मैं, इन्फर्नो, समझ गए ना। कह रहे बहुत ही खतरनाक सी जो आग थी ये ज्वाइन करती है एक लंबी फेरिस्त को, लिस्ट को, ऐसे एक्सीडेंट्स की जो रिकॉर्ड किए गए हैं सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में। अच्छा, ये कैसे ज्वाइन करती है, ये किस तरह से इस लिस्ट में शुमार होती है? अंडरस्कोर करते हुए, हाईलाइट करते हुए, अंडरलाइन करते हुए, जोर देते हुए एक बहुत ही दर्दनाक हकीकत पे, पेनफुल रियलिटी पे, समझ गए ना। तो ये एक दर्दनाक हकीकत की तरफ हमारा इशारा खींचते हुए ये वाली आग की घटना लंबी फेरिस्त में शुमार होती है। अब देखो ये पेनफुल पेनफुल रियलिटी क्या है। Safety protocols are yet to be institutionalized even in places where people legitimately expect a high degree of professionalism. Sentence लंबे हैं पर सिंपल है। कह रहे ये रियलिटी ये है कि सेफ्टी के जो प्रोटोकॉल्स है ना, सेफ्टी के जो सिस्टम है वो अभी भी येट, अभी भी बाकी हैं इंस्टीट्यूशनलाइज होना, ऑफिशियल बनना। इंस्टीट्यूशनलाइज होने का मतलब क्या है? सरकार ऑफिशियल तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से किसी चीज़ को जाहिर करे कि भाई एक हॉस्पिटल में इतने बेड होंगे तो इतने फायर एक्सटिंग्विशर होंगे, है ना। तो ये इंस्टीट्यूशनलाइजेशन होना बाकी है सेफ्टी प्रोटोकॉल का अभी भी। यहाँ तक कि ऐसी जगहों पे जहाँ पे लोग लेजिटिमेटली एक्सपेक्ट करते हैं, बिल्कुल सही आशा करते हैं, और किस चीज़ की, एक हाई डिग्री ऑफ प्रोफेशनलिज्म की, एक बहुत अच्छे लेवल ऑफ प्रोफेशनलिज्म की। तो ये हमारे देश की रियलिटी है कि हॉस्पिटल्स में जहाँ पे लाखों रुपए देकर के लोग इलाज करवाते हैं, वहाँ पे भी सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को इंस्टीट्यूशनलाइज सरकार ने आज तक नहीं किया है। अब समझे सेंटेंस, तो ये सेंटेंस लंबा था, हमने ब्रेक्स लेके इसको पीस बाय पीस समझा। अब आ जाओ इसमें देखने वाली चीज़ें, वर्ड्स देख लेना। ब्लेज मैंने आपको बता ही दिया है, आग को बोलते हैं, वो वाली आग जिसको आप कंट्रोल ना कर पाए, है ना।
अंडरस्कोर किसी चीज़ की तरफ इशारा करना या जोर देना, किसी चीज़ की तरफ रोशनी डालना। अंडरस्कोर, अंडरलाइन, हाईलाइट, एम्फसाइज, चारों एक दूसरे के सिनोनिम है, बताते हैं किसी चीज़ की तरफ इशारा करने को, है ना। इंस्टीट्यूशनलाइज मैंने आपको बता दिया, किसी चीज़ को ऑफिशियल बनाना, सिस्टमेटिक बनाना, इसलिए इसके पास अपने पास दो सिनोनिम है, सिस्टमेटाइज और ऑफिशियलाइज, दोनों इंस्टीट्यूशनलाइज के सिनोनिम है, है ना। चलो कह रहे last year there were devastating fires in COVID nineteen facilities in Vijayawada and Ahmedabad with several casualties blamed on poor oversight by fire authorities और faulty electrical repairs. अब ये पिछले साल की कहानी बता रहा है, कह रहे पिछले साल बहुत ही ख़राब फायर्स थी, डिवास्टेटिंग फायर्स थी। डिवास्टेटिंग मतलब जो आपको डिवास्टेट कर दे, डिस्ट्रॉय कर दे। और कहाँ पे? कोविड फैसिलिटीज़ में, विजयवाड़ा में और अहमदाबाद में, दो दो शहरों के अंदर। अच्छा, ये दोनों डिवास्टेटिंग फायर्स कैसे थी? ये साथ में थी बहुत सारी कैजुअलिटीज़ के, बहुत सारी डेथ्स और इंजरीज के। कैजुअलिटी का मतलब है चोटिल होना या किसी की डेथ होना। करे और ये वो कैजुअलिटीज़ हैं जो ब्लेम्ड ऑन है, जिनका सारा का सारा ठीकरा मढ़ा गया है, सारा का सारा आरोप लगाया गया है खराब निगरानी पे, और किसके द्वारा? फायर अथॉरिटीज़ के द्वारा, और या फिर फॉल्टी इलेक्ट्रिकल रिपेयर्स का खराब तरीके से बिजली की रिपेयर्स के कारण। तो कह रहा लास्ट ईयर भी ये सब हो चुका है और सारा का सारा उनका ठीकरा मढ़ा गया था, या तो फायर अथॉरिटीज़ के ऊपर या ख़राब तरीके की वायरिंग के ऊपर, इलेक्ट्रिकल रिपेयर्स के ऊपर। अब इस सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें देखो, वर्ड आया कैजुअलिटी, मैंने आपको बता दिया deaths and injuries are called casualty. Oversight के दो मीनिंग होते हैं, दोनों एक दूसरे के उल्टे। ओवरसाइट का मतलब होता है किसी की निगरानी करना, या ओवरसाइट का मतलब होता है आपकी केयरलेसनेस या आपकी भूल। आप इसको ऐसा समझें, आप किसी के ऊपर साइड कर रहे हैं, साइड मतलब देखना, ओवर मतलब ऊपर, तो आप उसकी निगरानी कर रहे हैं। लेकिन कभी-कभी आपकी साइड होती है ना किसी चीज़ के ऊपर से निकल जाती है, आप उस चीज़ पे गौर नहीं कर पाते हो, अपनी भूल जो है ना आपकी केयरलेसनेस के कारण वहाँ पे भूल हो जाती है। तो ओवरसाइट के दोनों ही मीनिंग्स हैं, आप जो लगाना चाहें अपने हिसाब से यहाँ लगाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहे the Maharashtra government has ordered a probe into the Bhandara file to be concluded in three days and a fire audit of hospitals, but a perfunctory inquiry cannot effectively address the underlying causes. कह रहा महाराष्ट्र की सरकार ने ऑर्डर कर दिया है, उसने आदेश दे दिया है एक प्रोब का, एक जांच का, इस भंडारा फायर के अंदर, इस भंडारा की आग के अंदर, और जो कि जांच होगी कंक्लूड, जिसका कंक्लूजन निकलेगा, जिसको फाइनलाइज किया जाएगा तीन दिनों के अंदर। तो महाराष्ट्र सरकार ने बोला है तीन दिनों में एक प्रोब करवाओ और जांच की रिपोर्ट हमें दो। अच्छा, और क्या ऑर्डर किया महाराष्ट्र सरकार ने, कोमा लगा के बता रहा है, एक फायर ऑडिट को किया है हॉस्पिटल्स की, सब हॉस्पिटल्स में घुस करके देखेंगे उनकी फायर की मैनेजमेंट की सिचुएशन क्या है। कह रहा कह रहा लेकिन बट एक परफेक्टरी इंक्वायरी जो है ना, एक अपने आप में कैजुअल इंक्वायरी, ऐसी इंक्वायरी जो घटना होने के बाद आप सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए करवाते हो, है ना। कह रहा है ऐसी जो इंक्वायरी है ना वो इफेक्टिवली एड्रेस नहीं कर सकती, वो सही तरीके से संबोधित नहीं कर सकती ऐसे कारणों को जो अंडरलाइंग है, ऐसे कारणों को जो छुपे हुए हैं। आपने आज केस हुआ, सारी फायर ऑडिट करवा दी, इंक्वायरी करवा दी, लेकिन ऐसी इंक्वायरियाँ कभी भी आपको ये नहीं बताएंगी लॉन्ग टर्म में कौन से हॉस्पिटल में आग लग सकती है, कौन से में नहीं लगेगी। समझ गए ना। अब वर्ड्स देखो, प्रोब का मतलब होता है जांच, एग्जामिनेशन, स्क्रूटनी बोल दो, इन्वेस्टिगेशन बोल दो, इंक्वायरी बोल दो। परफंक्टरी मैंने आपको बता दिया, कैजुअल हो, सुपरफिशियल हो, कर्सरी हो, डिटेल्ड ना हो। कर्सरी का मतलब है जो एकदम डिटेल के अंदर ना हो। चलिए, कह रहा है hospital fires are a distinct entity and research indicates that there are specific factors that trigger them off and aggravate their impact. कह रहा है हॉस्पिटल की जो आग है ना वो डिस्टिंक्ट एंटिटी है। हॉस्पिटल की आग अपने आप में बिल्कुल अलग तरह की चीज़ है। एंटिटी मतलब कोई चीज़, डिस्टिंक्ट मतलब अलग। तो इनको आप जंगल की आग से कंपेयर मत करना, ये डिस्टिंक्ट एंटिटी होती हैं। कह रहा और रिसर्च हमें इंडिकेट भी करती है, रिसर्च ने हमारी तरफ ये इशारा भी किया है दैट कि स्पेसिफिक फैक्टर्स होते हैं, देर आर स्पेसिफिक फैक्टर्स, कुछ खास कारण होते हैं जो इनको ट्रिगर ऑफ करते हैं, जो इनको भड़काते हैं, इन आगों को शुरू करते हैं और या फिर इम्पैक्ट करते हैं, एग्रावेट करते हैं और ज़्यादा ख़राब बनाते हैं उनके इम्पैक्ट को, उनके असर को। समझ गए ना। तो कह रहा है हॉस्पिटल की आग अलग है, इसको रिसर्च के जरिए में बताया गया कि कुछ ही फैक्टर्स हैं जो हॉस्पिटल में आग लगवाते हैं और वही फैक्टर्स हैं उस आग को और ज़्यादा भड़काते भी हैं। अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें। सब्जेक्ट वो मिलाना, बोलने की ज़रूरत ना पड़े। हॉस्पिटल फायर्स की आर, रिसर्च की इंडिकेट्स, आर यहाँ पे वर्ब है और स्पेसिफिक फैक्टर्स इसका सब्जेक्ट है। देयर देख रहे हो ना, इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट नहीं है, एक्चुअल में सब्जेक्ट है, आर के बाद रखा हुआ। दैट की वर्ब है ट्रिगर ऑफ और एग्रावेट। अब इसमें वर्ड देखने वाले हैं, ट्रिगर ऑफ करना, किसी चीज़ को शुरू करना, भड़काना, सेट ऑफ करना, स्पार्क ऑफ करना। अक्सर आप ट्रिगर ऑफ जो यूज़ करेंगे ना इस वर्ड को, आप यूज़ करेंगे किसी दंगे के साथ, किसी आग के साथ, किसी ऐसी चीज़ के साथ जिसको भड़काया जाता है ना। ट्रिगर ऑफ करना, स्पार्क ऑफ करना, सेट ऑफ करना, दंगे को या आग को। एग्रावेट होता है, इसके दो मीनिंग होते हैं, ध्यान से सुनना। किसी को चिढ़ाने को भी एग्रावेट करते हैं, कहते हैं, और किसी चीज़ को ख़राब बनाने को भी एग्रावेट कहते हैं। अगर किसी मरीज़ की सिचुएशन ख़राब हो रही है ना तो भी वो एग्रावेट हो रही है, और अगर आपका छोटा भाई या छोटी बहन आपको परेशान कर रही है, चिढ़ा रही है, तो वो भी आपको एग्रावेट कर रहा है। एक ही वर्ड दोनों काम करता है, ध्यान दिया करो इन पे, बहुत काम आने वाले क्वेश्चंस बनते हैं इनके ऊपर, है ना। चलो आज के क्विज में भी ये क्वेश्चन मैंने यूज़ किया एग्रावेट वाला। कह रहे intensive care units, neonatal ICUs and operating rooms are often the sites of fires, implicating the presence of a high concentration of oxygen in a confined space. कह रहे इंटेंसिव केयर यूनिट्स जो है ना और नियोनेटल आईसीयूज हैं और ऑपरेटिंग रूम्स हैं, इन तीनों का मतलब आप जानते होंगे। ये भी आईसीयू है, इंटेंसिव केयर यूनिट्स, और नियोनेटल आईसीयू मतलब बच्चों के आईसीयू, जहाँ पे बड़े जो हैं उनको नहीं रखा जाता, और ऑपरेटिंग रूम्स मतलब जहाँ पे ऑपरेशंस होता है। कह रहा है ये तीनों ही तरह के जो रूम्स हैं ना, अक्सर आर, अक्सर वो ऑफन होते हैं साइट ऑफ फायर्स, फायर की साइट। इन्हीं तीनों में खास करके हमेशा आग लगती है। अच्छा, ये कैसे होते हैं भाई? इम्प्लीकेट करते हुए, सारा आरोप लगाते हुए, ब्लेम लगाते हुए, किसके ऊपर? प्रेजेंस के ऊपर, मौजूदगी के ऊपर, और किसकी? बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन की, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी की, बहुत ज़्यादा घनत्व की, और किसका? ऑक्सीजन का, एक कन्फाइंड स्पेस में, एक बहुत ही छोटी सी जगह में। इन तीनों के अंदर आपको ऑक्सीजन के सिलेंडर मिलेंगे और ऑक्सीजन से ही आग भड़कती है। तो कह रहे हैं ये तीनों ही जगहों पे सबसे ज़्यादा आग लगती है और इस सारा का सारा इम्प्लीकेट, इम्प्लीकेट किया जा सकता है ऑक्सीजन की बहुत सारी क्वांटिटी को, कंसंट्रेशन को इन तीनों छोटे-छोटे स्पेस के अंदर। छोटे से रूम में 10 सिलेंडर रखे हुए हैं ऑक्सीजन के, हल्की सी आग लगी और पूरा रूम जो है उड़ गया, है ना। समझ गए सेंटेंस को? अब इसमें देखने वाली चीज़ें, इम्प्लीकेटिंग यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल साइमल्टेनियस एक्शन। जब ये मेजर साइट होते हैं, जब ये अक्सर साइट होते हैं फायर्स की, उसी वक्त ये इम्प्लीकेट भी करते हैं, उसी वक्त ये, अ, सारा का सारा आरोप भी डालते हैं ना, ब्लेम करते हैं, इंक्रिमिनेट करते हैं, एक्यूज करते हैं, और किसको? प्रेजेंस को, कंसंट्रेशन ऑफ ऑक्सीजन की। कन्फाइंड होता है बहुत ही छोटा सा, लिमिटेड सा, रेस्ट्रिक्टेड बोल दो, एनक्लोज्ड बोल दो, है ना, सब इसके सिनोनिम है। कह रहा a review of Indian hospital fires published in the journal of clinical anaesthesia identified higher oxygen availability in intensive care facilities as the likely primary cause, with motors and electrical units in the room providing the ignition and plastics fueling it. बहुत ही अच्छा सेंटेंस है। कह रहे एक रिव्यू जो छपा ना हॉस्पिटल फायर्स का, कहाँ पे? इंडिया में, इंडियन हॉस्पिटल फायर्स का। और ये क्या हुआ था पब्लिश? ये पब्लिश हुआ था जर्नल ऑफ क्लिनिकल एनेस्थीसिया में, इस साइंस जर्नल में। कह रहे इस रिव्यू ने आइडेंटिफाई किया, और किसको आइडेंटिफाई किया? बहुत ही ज़्यादा ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी को, बहुत ही ज़्यादा ऑक्सीजन की मौजूदगी को, और कहाँ पे? आईसीयू की फैसिलिटीज़ में, इंटेंसिव केयर फैसिलिटीज़ में। और कैसे आइडेंटिफाई किया? आइडेंटिफाई किया लाइकली प्राइमरी कॉज की तरह, संभावित मुख्य कारण की तरह, है ना, आग लगने का। अच्छा, कैसे होता है काम? जो मोटर्स और इलेक्ट्रिकल यूनिट्स होती है ना रूम में, वो प्रोवाइड करती हैं इग्निशन को, आग के भड़काने को। कह रहा है इस चीज़ के साथ ही, विद इस चीज़ के साथ ही। और जो प्लास्टिक रखा हुआ है वो आग को फ्यूल करता है, वो आग को और तेज करता है, इस आग को, इट, इसके साथ ही।
समझ गए ना? तो इस, इस जर्नल में, इस रिव्यू में यही बताया गया कि ऑक्सीजन के कारण जो है प्राइमरी आग लगती है, मोटर और इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक यूनिट्स जो हैं वो रूम में उस आग को भड़काती हैं और प्लास्टिक उस आग को और हवा देता है और तेज़ी में लाता है। अब इसमें देखने वाले वर्ड्स, इग्निशन का मतलब होता है आग का लगना, फ्लेम होना, किंडल होना, है ना। किंडल का मतलब क्या होता है? किसी आग का शुरू होना। जब आप आग को जब माचिस की तिल्ली लगाते हो ना, that process is called ignition. Fuel करना मतलब फ्यूल डालना, आग को और आगे से आगे बड़ा करना, जो है भड़काना। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंपल सेंटेंस था, कह रहा it is worth considering therefore whether hospitals have been audited with such factors in mind and to evaluate national building safety codes against international practice. इसमें ग्रामर कॉन्सेप्ट भी है, ध्यान से देखना, पहले सेंटेंस को समझ लो। कह रहे ये चीज़ वर्थ कंसीडरिंग है, ये चीज़ कीमती है, वर्थ मतलब कीमती और कंसीडरिंग मतलब कंसीडर किए जाने की, इस चीज़ को हमें कंसीडर करना ही चाहिए। देयरफॉर इसलिए कि क्या, कि हाँ के ना जो हॉस्पिटल्स हैं, वेदर द हॉस्पिटल्स, हाँ के ना जो हॉस्पिटल्स हैं उनको ऑडिट किया गया है नहीं, और कैसे, इन फैक्टर्स को माइंड में रख के, ये ऊपर वाली तीनों चीज़ों को दिमाग में रख के। अच्छा, और क्या करने के लिए, इवेल्युएट करने के लिए कि नेशनल बिल्डिंग सेफ्टी कोड जो है हमारा जो ये लॉ है, और किसके खिलाफ, इंटरनेशनल प्रैक्टिस के खिलाफ। समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा? कह रहे इसीलिए कंसीडर करना बहुत ही ज़रूरी है कि हाँ कि ना इन हॉस्पिटल्स को सही में ऑडिट किया गया है, इन फैक्टर्स को दिमाग में रख करके, हाँ या ना, है ना। और ये करना क्यों है? ताकि इवेल्युएट किया जा सके। कंसीडर इसलिए करना है ताकि इवेल्युएट किया जा सके हमारे इस वाले लॉ को, इस कानून को इंटरनेशनल प्रैक्टिस के सामने। समझ गए ना? तो सबसे पहले तो हमें एक कानून को अच्छे से इन्फोर्स करना है, दूसरा इंटरनेशनल दुनिया में क्या हो रहा है, है ना, दूसरे देशों में इस कानून के अंदर क्या अलग चीज़ें हैं, उसके सामने इसको इवेल्युएट करना है, और फिर इसके हिसाब से हमें देखना है कि हमारे हॉस्पिटल्स के अंदर इसके हिसाब से ऑडिट होती है या नहीं होती। आ गया सेंटेंस समझ में? अब देखो इसमें देखने वाली चीज़ें, सब्जेक्ट वो मिला लेना, दो सब्जेक्ट्स दो वर्ब सही हैं, एक्वा ब्लू और पिंक कलर में। अब हमारा जो कॉन्सेप्ट है ना वो ये वाला है। रूल मैंने आपके सामने लिख दिया है, रूल मैंने सामने आपके ऊपर लिख दिया है, और नीचे दिए हैं पांच सेंटेंसेस। पांच सेंटेंसेस में पांच एरर्स ढूंढनी है। सब लोग कोशिश करें, पाँच सेकंड दस सेकंड ले लो। बहुत ही सिंपल रूल है और कई बार आ चुका है ना, आना चाहिए सबको। चलो ये दो तीन अपने पास एडजेक्टिव्स और वर्ब्स हैं जिनके बाद में हमेशा जीरंड आता है। देखो वैसे तो बहुत सारे हैं, मैंने अलग से एक वीडियो करके आपको बताया भी है, ऐसे बीस बाईस है ना। ये दो तीन अलग से उस वीडियो में शायद नहीं थे, इसलिए मैं उनको बार बार अलग से बताता हूँ। और ये दोनों तो एडजेक्टिव्स हैं, वर्थ और नो यूज़। इनके बाद में आएगा तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी या फिर कोई नाउन आएगा, है ना। जैसे मैं बोलूँ the latest novel of the writer is not worth to read, जो राइटर की लेटेस्ट लेटेस्ट नॉवल है, इस राइटर की सबसे नई कहानी है जो नॉवल है, वो बिल्कुल भी कीमती नहीं है पढ़े जाने के, मतलब बहुत ही वाहियात है, वर्थ रीडिंग नहीं है। तो वर्थ के बाद में जीरंड आना चाहिए, हमने लिख दिया इन्फिनेटिव। क्या करूँगा, इस टू को यहाँ से हटाऊंगा, इस टू को यहाँ से हटाऊंगा और रीड का रीडिंग कर दूंगा, टू रीड का रीडिंग में चेंज कर दूंगा। अगला सेंटेंस देखो, the necklace of the queen was worth fifteen million. जो नेकलेस था इस रानी का वो कीमती था पंद्रह मिलियन के। यहाँ पे वो नॉवल कीमती नहीं थी पढ़े जाने की, यहाँ पे वो कीमती था पंद्रह मिलियन का, उसकी कीमत थी पंद्रह मिलियन। अब सर ने क्या बताया, वर्थ के बाद में जीरंड आएगा, तो मिलियन के आगे मिलियनिंग बना देता हूँ, है ना। सर ने ही तो बताया था वो आपकी एनजी फॉर्म लगानी है। ध्यान देना, जीरंड हम तब बनाते हैं जब हमारे पास नाउन ना रखा हो। ये तो नाउन रखा है ना पंद्रह मिलियन, अरे पंद्रह मिलियन डॉलर तो नाउन है ना, नाउन की आईएनजी फॉर्म ना होती है और ना आपको बनानी है। वर्थ के बाद में, नो यूज़ के बाद में, माइंड या डोंट माइंड के बाद में हमेशा नाउन आता है। अगर नाउन ना आ रहा हो, वर्ब आ रही हो, तो आप उसको वर्ब की आईएनजी फॉर्म में बदल देते हो। पर इस केस में ऑलरेडी आपके पास नाउन रखा है, इससे पंगे ना लें, इसको वैसा का वैसा ही पड़ा रहने दें। समझ गए ना। चलो, it is no use to argue on trivial matters with your friends. ये बिल्कुल भी यूज़ का नहीं है, ये बिल्कुल भी काम की चीज़ नहीं है, नो यूज़ है कि आप आर्ग्यू करें छोटे मोटे मैटर्स पे अपने दोस्तों के साथ। दिक्कत क्या है, नो यूज़ के बाद में नाउन आना चाहिए, और अगर वर्ब पड़ी है इन्फिनिटिव फॉर्म में तो उसको वर्ब की आईएनजी फॉर्म में बदल देना है। तो बदल दिया मैंने, है ना, और टू को दिया निकाल। अगला सेंटेंस देखो, I don't mind to donate a little money for orphanages. मैं बिल्कुल भी माइंड नहीं करता हूँ डोनेट करना थोड़े बहुत पैसे को अनाथालयों के लिए। मेरे को अच्छा लगता है, मैं माइंड नहीं करता हूँ, बल्कि मुझे लगता है कि देना चाहिए। डोंट माइंड, नेवर माइंड, इनके बाद में क्या करना है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी। तो अगेन मैं क्या करूँगा, डोनेट का डोनेटिंग बना दूंगा, टू को निकाल दूंगा। सिंपल कॉन्सेप्ट है, इनको लॉजिक से समझो, है ना। इनके बाद में हमेशा नाउन आता है। अब ये देखो, our neighbours play loud music but I don't mind it. हमारे नेबर्स लाउड म्यूजिक प्ले करते हैं लेकिन मैं इसको माइंड नहीं करता हूँ। अब सर ने बताया था डोंट माइंड के बाद में, माइंड के बाद में जीरंड आता है, तो इट का मैं आईएनजी फॉर्म बना देता हूँ, ईटिंग। ऐसा ही करना है ना। अरे मेरे यार, वो तब बनाना है जब यहाँ पे वर्ब रखी हो, यहाँ पे ऑलरेडी नाउन प्रोनाउन रखा हो, तो कंडीशन फुलफिल हो गई है, इट प्रोनाउन है, इससे पंगे ना लें। तो इनके बाद में नाउन प्रोनाउन आ रहा हो तो पंगे नहीं लेने हैं, वर्ब आ रही हो किसी भी फॉर्म में तो उसको आईएनजी फॉर्म में चेंज कर देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, कह रहा oxygen monitors for hospital rooms to ensure that the ambient level is is within safe norms set at a maximum of 23.5% by the US National Fire Protection Association could help avert an accident.
कह रहा ऑक्सीजन मॉनिटर्स जो है ना हॉस्पिटल रूम्स के लिए, आप ऑक्सीजन के मॉनिटर ला करके हॉस्पिटल में लगा दो, है ना, कमरों में। और क्यों? ताकि इंश्योर किया जा सके कि एम्बिएंट लेवल जो है, वहाँ के वातावरण का जो लेवल है, वहाँ की सराउंडिंग का जो लेवल है ऑक्सीजन का, वो विद इन है सेफ नॉर्म्स के, बिल्कुल सेफ्टी महफूज की नॉर्म के अंदर है। और वो क्या है, वो सेट कर दी गई है मैक्सिमम तेईस पॉइंट पाँच percent US National Fire Protection Association के द्वारा। तो कह रहे ऐसे ऑक्सीजन मॉनिटर्स जो है ना कुड हेल्प, वो हेल्प कर सकते हैं। और क्या करने में, अवॉइड करने में, बचने में एक ऐसे एक्सीडेंट से। अवॉइड आ गया ना ऊपर, किसी चीज़ से बचना, प्रिवेंट करना, किसी चीज़ को दूर भगाना। तो कह रहे ये मॉनिटर लगा दो, इससे बहुत सारे ऑक्सीजन के ऑक्सीजन हमें पता लगेगी और हमारा जो है एक्सीडेंट ऐसा कभी भी नहीं होगा। अ, देखने वाले वर्ड्स, एम्बिएंट मतलब सराउंडिंग, एटमॉस्फेरिक, आसपास का कहलाता है एम्बिएंट, है ना, वातावरण से रिलेटेड। कुड हेल्प, इसके बाद में लगाया गया बेयर इन्फिनेटिव। कल रात को ही मैंने इन्फिनेटिव की आपको एडवांस पार्ट करवाया जिसमें बताया मैंने लेट, बिड और हेल्प, इन तीनों के बाद में आएगा तो आएगा सिर्फ और सिर्फ वर्ब का बेयर इन्फिनेटिव। तो मैं अगर इस सेंटेंस को देखूं, please let us to study, कृपा हमें पढ़ने दें, please let us to study, क्या करना है मुझे, इस टू स्टडी में से टू को निकाल देना है, ठीक है ना। लेट, बिड और हेल्प के बाद में वर्ब का बेयर इन्फिनेटिव आता है, कभी भी टू इन्फिनेटिव नहीं आएगा। कोई भी कुछ भी आ रहा हो आप उसका बेयर इन्फिनेटिव लिख दें, टू वो आ रहा हो सब उसको निकाल दें। The king bade us to enter this court, his court. King ने हमें बेड किया, बेड करने का मतलब होता है ऑर्डर देना। किंग ने हमें ऑर्डर दिया कि हम एंटर करें उसकी कोर्ट में। बेड अस टू एंटर, फिर हो गई गलती, क्या करना है, टू को निकाल दो और बेयर इन्फिनेटिव को यूज कर दो, bade us enter his court. वैसे please help us crack this exam, कृपा करके हमें हेल्प करें इस Exam को क्रैक करने में। अब यहाँ पे हेल्प के बाद में बेयर इन्फिनेटिव आना चाहिए जो कि लगा हुआ है, लेकिन हेल्प का एक और चक्कर भी है, बता देता हूँ मैं आपको क्या है। हेल्प के बाद में चाहे तो टू इन्फिनेटिव लिखो चाहे बेयर इन्फिनेटिव लिखो, दोनों सही होते हैं। तो यहाँ पे टू क्रैक लिख दूँ ना, टू क्रैक वो भी सही है, और क्रैक लिख दूँ वो भी सही है। सिर्फ हेल्प वर्ब इस तरह से बिहेव करती है English में, चाहे तो बेयर इन्फिनेटिव चाहे टू इन्फिनेटिव, दोनों सही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये भी क्विज में यूज होगा, आज का कॉन्सेप्ट है। कह locating electrical equipments for air conditioners with sparking potential away from oxygen saturated areas may also reduce risk. कह रहे लोकेट करना, रखना, लोकेट करने का मतलब होता है किसी चीज़ का लोकेशन डिसाइड करना, है ना, किसी चीज़ को कहीं स्पेसिफिक जगह पे रखना। कह रहे स्पेसिफिक जगह पे रखना इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को जो एयर कंडीशनर के होते हैं और जिनके स्पार्किंग पोटेंशियल भी होती है, जिनमें आग लगाने की संभावना भी होती है। कह रहे हैं इनको जो लोकेट करना है ना, और कहाँ पे, away from oxygen saturated areas, दूर करना है ऐसे एरियाज से जहाँ पे ऑक्सीजन सैचुरेट हो चुकी है, जहाँ पे बहुत सारी ऑक्सीजन है, ऐसे एरिया में कमरे के। कह रहे अगर लोकेट कर दोगे ना आप इनको, ये भी रिड्यूस कर सकता है इस रिस्क को। जो चीज़ आग लगाए उसको सिलेंडर से दूर रखा जाए, ऐसा कर देंगे तो आगे आपको रिस्क नहीं होगा, आग का कम होगा।
कह रहा as the health sector expands it is essential that all new infrastructure conforms to the rigorous safety standards, a small premium to stop disasters such as Bhandara carnage. कह रहे जैसे जैसे हेल्थ सेक्टर एक्सपैंड होता है, जैसे जैसे हेल्थ सेक्टर हमारे देश का बड़ा होता है, ये चीज़ बड़ी इसेंशियल है, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है दैट वो ये कि सभी नए इंफ्रास्ट्रक्चर कंफर्म करें, सभी नए इंफ्रास्ट्रक्चर उसी रूप में हो। कंफर्म करना मतलब उसी हिसाब से होना, उसी फॉर्म में होना या उसी रूप में होना। तो सारा नया इंफ्रास्ट्रक्चर उसी रूप में हो, उसी हिसाब से हो, और किसके? रिगरस सेफ्टी स्टैंडर्ड्स के। सेफ्टी स्टैंडर्ड्स के जो बड़े रिगरस हैं, जो बड़े स्ट्रिक्ट हैं ना, बड़े हार्श हैं। कह रहे ये होगा एक छोटा सा प्रीमियम, एक छोटा सा प्रीमियम का मतलब होता है आप थोड़ा सा ज़्यादा पैसा पे करो किसी काम के लिए ना, थोड़ा सा ज़्यादा खर्चा। कह रहा है एक थोड़ा सा ज़्यादा प्रीमियम खर्चा होगा ये स्टॉप करने के लिए डिजास्टर्स को, जैसा कि ये था भंडारा का कार्नेज, भंडारा में हुआ बड़ा सारा खून खराबा, ब्लड शेड, समझ गए ना। तो कह रहा है सारा कुछ ऐसा बनाओ जो सारे सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को फॉलो करे, चाहे थोड़ा पैसा ज़्यादा लग जाए, लेकिन भंडारा जैसा काम फिर से नहीं होना चाहिए। अब इसमें देखने वाले वर्ड्स देखना, कार्नेज का मतलब होता है ब्लड शेड, खून खराबा है ना, मौतें बहुत सारी। रिगरस होता है बहुत ही हार्ड, बहुत ही स्ट्रिक्ट। कन्फर्म का मतलब होता है, मैंने आपको समझाया, जिनका फॉर्म कौन हो, जिनका रूप एक हो। कन्फर्म का मतलब होता है एक रूपता वाला, है ना। अगर कोई चीज़ कन्फर्म करिए दूसरी चीज़ के साथ में तो उसी रूप की है वो भी। देखिए ये कन्फर्म है और ये दूसरा कन्फर्म है, इसमें एफ I R M आ रहा है। इसका मतलब होता है किसी चीज़ को स्टैब्लिश करना, है ना, किसी चीज़ को पक्का करना। The building doesn't conform to the safety standards, ये सेंटेंस गलत है। मैं कहना चाह रहा हूँ बिल्डिंग हिसाब से नहीं है सेफ्टी स्टैंडर्ड्स के, ना कि बिल्डिंग स्टैब्लिश करती है सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को। तो ये वाला कंफर्म नहीं, मुझे ये वाला कंफर्म यूज़ करना है, तो मुझे कौन फॉर्म लगाना है। अब ये सेंटेंस अपने आप में सही है। दो वर्ड्स हैं, एक जैसे दिखते हैं, मीनिंग अलग अलग है, ध्यान करें इनका। कह रहा if the government sets the bar high enough ensuring full adherence to safety in its buildings, regulatory authorities can compel commercial structures to fall in line. कह रहा है अगर सरकार जो है सेट कर देती है बार को high enough, set the bar high का मतलब है किसी चीज़ का स्टैंडर्ड जो है रेज कर देना, किसी चीज़ का लेवल ऊंचा ले आना। कह रहा है अगर सरकार लेवल ऊंचा ले आए, बिल्डिंग सेफ्टी कोड का स्टैंडर्ड बहुत ऊंचा कर दे, और कैसे करे, इंश्योर करते हुए पूरी तरह से पालना को, एडहेरेंस को, और किसके लिए, सेफ्टी के लिए अपनी बिल्डिंग के अंदर। कह रहा है अगर सरकार इतना सा काम कर दे ना, तो जो रेगुलेटरी अथॉरिटियाँ हैं, हमारे देश की रेगुलेटर करने वाली संस्थाएं हैं, वो कंपेल कर सकती हैं, वो ज़बरदस्ती कर सकती हैं कमर्शियल स्ट्रक्चर्स को भी कि वो भी फॉल इन लाइन हो, वो भी हमारे जो है पीछे पीछे चलें, रूल्स को स्ट्रिक्टली फॉलो करें। कह रहा है सरकारी बिल्डिंगों के अंदर आप स्टेट, स्टेट ऑफ आर्ट जो है टेक्नोलॉजी यूज़ करो, अच्छे स्टैंडर्ड का सब जो है ना, जो इक्विपमेंट वहाँ पे लगाओ सेफ्टी के हिसाब से। आपने जैसे ही जिस दिन ये करना है ना, सारी रेगुलेटरी एजेंसियाँ कमर्शियल स्ट्रक्चर्स को भी मजबूर कर देंगी कि आपको भी वही लगाना है जो सरकार ने अपनी बिल्डिंग में लगाया है। समझ गए? सेट द बार हाई मैंने बता दिया, स्टैंडर्ड को ऊंचा लाना। अडहेयर टू और कंप्लाई विथ, अडहेयर टू और कंप्लाई विथ दोनों एक दूसरे के सिनोनिम होते हैं। दोनों का मतलब होता है पालना करना सख्ती से। वैसे एडहेरेंस टू और कंप्लायंस विथ है ना, ये भी दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है। दोनों का मतलब होता है पालना या किसी चीज़ का फॉलो किया जाना। सिंपल सेंटेंस, आगे बढ़ें। फॉल इन लाइन होता है मतलब लाइन में आना, किसी रूल को फॉलो करना। आप बोलते हैं ना अब लाइन में आएगा तू, है ना, अब तू रूल फॉलो करेगा। चलिए, the centre should also create a public platform for insights gained from inquiries into hospital fires to be shared. कह रहे सेंटर को साथ ही साथ क्रिएट भी करना चाहिए एक पब्लिक प्लेटफॉर्म, और किसके लिए? उन इनसाइट्स के लिए, उन रोचक बातों के लिए, उन शिक्षाओं के लिए, लेसन्स के लिए, सबकों के लिए, है ना, जो गेन करते हैं हम। और कहाँ से? इंक्वायरीज से। और कहाँ से आई इंक्वायरी? इंक्वायरियाँ जो हुई हैं हॉस्पिटल फायर्स में, और ये इसलिए करना है सारे इंसाइट्स को ताकि शेयर किया जा सके, टू बी शेयर्ड। समझ गए ना? तो सरकार को ऐसी इंसाइट्स के लिए एक पब्लिक प्लेटफॉर्म बनाना चाहिए जहाँ पे अगर आप बिल्डिंग बना रहे हो तो आपको भी पता लगे मेरी बिल्डिंग में क्या होना चाहिए, है ना, कैसे आग लगने पे लोगों की मौत ना हो मेरी बिल्डिंग में। इन प्लस में साइट, अंदर प्लस में घुस के देखना। इनसाइट का मतलब होता है किसी चीज़ के अंदर के सबक, है ना, लेसन्स, ऑब्जर्वेशंस। चलिए आगे बढ़ते हैं। सब क्लियर हो रहा है ना? मैं थोड़ा फास्ट प्रोसेस कर रहा हूँ, पर ऐसे प्रोसेस करना आपको आना चाहिए। सिंपल सेंटेंसेज हैं। कह रहा hospitals should mandatorily hold regular safety and evacuation drills which are key to saving lives when disaster strikes. कह रहा हॉस्पिटल्स को शुड करना ही चाहिए और मैंडेटरी मतलब जरूरी ही करना चाहिए। अच्छा क्या करना चाहिए? होल्ड करना चाहिए regular safety and evacuation drills को, बार बार सफ, जो सुरक्षा की, सेफ्टी की और इवैक्यूएशन की प्रैक्टिस को। इवैक्यूएशन होता है जब आग लग जाए तो कैसे आपको सेफली वहां से निकला जाए। ड्रिल का मतलब होता है एक मॉक प्रैक्टिस, है ना, ऐसे ही अलार्म बजा दो और सबको बोलो कि आग लग गई, अब आप कैसे बाहर निकलोगे। तो कह रहा हॉस्पिटल्स को जरूर ही इन तरह की ड्रिल्स को करना चाहिए, जो कि की टू हैं, जो कि इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ही क्रूशियल हैं, और किसमें सेव करने में लाइफ्स को जब डिजास्टर स्ट्राइक करता है, जब ऐसी घटना हम पे चोट करती है। तो कह रहा है यही चीज़ है जो सब ज़िंदगी और मौत मौत का फैसला करती है। की टू है लाइफ को सेव करने का ये फायर ड्रिल्स। सेंटेंस सिंपल था। यहाँ पे मेरा आपसे सवाल है, की टू के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म क्यों आई है? पाँच सेकंड दे रहा हूँ, हर लड़का और हर लड़की को पता होना चाहिए की टू के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म क्यों लगी है। टू के बाद में तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है ना।
देखो इसका एक सिंपल सा तरीका है, आपको मैंने 25-26 फ्रेज बताए हैं जिनके बाद में हमेशा टू आएगा और टू के बाद में जीरंड आएगा या नाउन आएगा। की टू है, कहाँ पे आ रहा है की टू? देखो तेरह number, lead to, approach to, screenshot ले लो इसका सबके सब लोग, पेपर आ रहे हैं, ध्यान देना इस पर। छब्बीस फ्रेज बता रहा हूँ, इनके बाद में या तो नाउन आएगा या प्रोनाउन आएगा, और अगर वर्ब आ गई गलती से तो उसकी क्या बना दोगे, वर्ब की आईएनजी फॉर्म बना दोगे, चाहे इनके बाद में टू आ रहा है फिर भी, है ना। सबको नोट करो, बार बार पूछूंगा, बार बार इन पे क्विज के क्वेश्चन बनाऊंगा, पेपर में भी आएगा बार बार, है ना। चलो आ, शुरू करें अपने आज के क्विज को। आ, तीन क्वेश्चंस हैं, एक काम करता हूँ पहले सबसे सिंपल वाला करता हूँ। Select the word that is similar to the word implicate in the meaning. उस वर्ड को सिलेक्ट करो जो इम्प्लीकेट के जैसा ही मीनिंग रखता हो। इम्प्लीकेट का मतलब होता है किसी को इनक्रिमिनेट करना, किसी को आरोप डालना, किसी को आरोपी बनाना, है ना, किसी को क्रिमिनल बनाना। इम्प्लीकेट करना मतलब किसी पे अपना सारा आरोप डालना। परगेटरी का मतलब होता है नर्क, नर्क की आग। परफंक्टरी का मतलब होता है कैजुअल, जो एकदम ढीलम ढाल वाला हो, है ना, डिटेल्ड ना हो, कर्सरी हो, परफंक्टरी, है ना। इनसाइट का मतलब होता है अंदर से निकलने वाले सबक। और इंक्रिमिनेट हो गया आपका answer, C is the synonym of the word implicate. अब देख लो फर्स्ट वाला, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग भी है। इन एडिशन टू प्रोवाइड या providing the citizens with fundamental rights, the constitution also lets the citizens to live, live या living a life worth living या टू लिव, जो भी आप लगाना चाहे। इसका मीनिंग ये है, इन एडिशन टू साथ ही साथ प्रोवाइड करने के हमारे सिटीजन्स को हमारे मूल अधिकारों को, तो मूल अधिकारों को देने के साथ साथ ही जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है ना, वो हमें इजाज़त देता है कि सिटीजन्स जो हैं जिएं एक ऐसी लाइफ को जो वास्तव में जीने लायक है, है ना, गरिमापूर्ण जीवन को जीने का, डिग्निटी के साथ जीने को जो है हमारे को जो है ना ऐसा वो देता है कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा इंतजाम करता है। अब इस सेंटेंस को अपने कैसे करेंगे, इन एडिशन टू, हमारा वाला ये लिस्ट देखो आप 26 फ्रेजेस का, तो इसमें आपको दिखेगा इन एडिशन टू कहीं पे होगा, यहीं पे देखना, इन एडिशन टू, इसके बाद में क्या आएगा, वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी। तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी तो प्रोवाइड तो आ नहीं सकता, तो बी तो आपका आंसर नहीं है, ठीक है। इन एडिशन टू प्रोवाइडिंग इतना तो हमें लग गया पता। दूसरा, लेट के बाद में सिटीजन्स ऑब्जेक्ट और इसके बाद में जो वर्ब आएगी बेयर इन्फिनेटिव। आपको पता है लेट के बाद में, बिड के बाद में, हेल्प के बाद में हमेशा हम यूज़ करते हैं बेयर इन्फिनेटिव को। तो लेट के बाद में क्या आएगा मेरे भाई, या तो ये वाला लिव आएगा और या फिर ये वाला लिव आएगा। कहने का मतलब क्या है, ए और बी आपका आंसर नहीं है, ए और बी आपका आंसर्स नहीं है, तो या तो सी आंसर है या डी आंसर है। अब देखो अ लाइफ वर्थ, आगे क्या लगाएंगे, टू लिव लगाएंगे या लिविंग लगाएंगे। बताया था ना मैंने, वर्थ का मतलब कीमती, वर्थ के बाद में, माइंड के बाद में, नो यूज़ के बाद में क्या करते हो, हमेशा वर्ब की आईएनजी फॉर्म को यूज़ करते हो, तो डी आपका आंसर है।
ठीक है, लॉजिक से समझ गए ना, प्रोवाइडिंग लिव और लिविंग। अब देखते हैं हमने क्वेश्चन नंबर दो, आजकल के बैंक एग्जाम में खासकर आ रहा है। अ, अभी आप एस बी आई पी ओ का दोगे अगर मेंस तो ऐसे क्वेश्चन आप बहुत देखोगे। इसमें मैंने क्या पूछा आपसे, इनमें से कौन सा sentence, in which of the following sentences जो वर्ड एग्रावेट है ना उसको ग्रामर और कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से गलत यूज़ किया गया है, सही नहीं गलत यूज़ किया गया है। एग्रावेट वर्ड का मीनिंग होता है, मैंने आपको बताया था, चीज़ों को ख़राब बनाना नंबर एक, या किसी चीज़ को चिढ़ाना, किसी इंसान को चिढ़ाना, है ना, दोनों इसके मीनिंग होते हैं। अब मैं चारों सेंटेंस पढ़ूंगा, देखता हूँ कहाँ पे गलत यूज हुआ है। The officer assaulted the criminal because of his aggravated smirk. Officer ने असॉल्ट किया, ऑफिसर ने हमला किया क्रिमिनल पे, क्यों? उसकी चिढ़ाने वाली स्माइल के कारण। स्मर्क का मतलब होता है उपहास भरी हंसी, डिसरिस्पेक्टिंग, डिसरिस्पेक्टिंग स्माइल, समझ गए ना, सामने वाले को नीचा दिखाते हो ना तो ऐसी स्माइल को बोलते हैं स्मर्क। इस क्रिमिनल ने ऐसी नीचा दिखाने वाली स्माइल ऑफिसर को दी होगी, तो इसने लिया अपनी बेल्ट निकाली और दमादम इसकी पिटाई कर दी, समझ गए ना। तो बिल्कुल सही है, एग्रावेटिंग यहाँ पे चिढ़ाने की बात कर रहा है और ये इसका मीनिंग होता है। अगला देखो, cigarettes can aggravate the symptoms of cold. Cigarettes aggravate कर सकती हैं और ख़राब बना सकती हैं सिम्टम्स को कोल्ड के। एग्रावेट का दूसरा मीनिंग होता है चीज़ों को वर्सन करना, उनकी कंडीशन को और ख़राब बनाना। तो अगर आपको जुकाम है ना, उस दिन स्मोक ना करें, आपको जुकाम की कंडीशन और ज़्यादा ख़राब होगी। तीसरा देखो, researchers have found to be the, ये वैसे भी गलत है ग्रामर के हिसाब से और वैसे भी गलत है मीनिंग के हिसाब से, तो मैं इसकी पहले ग्रामर सही कर देता हूँ। The researchers have found the new Covaxin to be affected, ऐसा होना चाहिए, है ना। रिसर्चर्स ने पाया है कि नई जो वैक्सीन है वो इफेक्टिव है अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन, क्योंकि ये एग्रावेट करती है कोल्ड के सिम्टम्स को। कोविड नाइन्टीन में जुकाम होता है, ये ये दवाई जो है, ये कोवैक्सीन जो है, उस जुकाम को और ज़्यादा एग्रावेट करती है, और ज़्यादा ख़राब करती है। इसी वजह से रिसर्चर्स ने पाया कि ये बहुत इफेक्टिव है कोविड नाइन्टीन के सामने। गलत हो गया ना यार। अगर जुकाम को, सिम्टम को सही करेगी, अच्छा बनाएगी, तभी इफेक्टिव होगी ना। अगर एग्रावेट कर रही है तो और ज़्यादा ख़राब कर रही है आपके कोविड को। तो यहाँ पे कंटेक्चुअली आप देखो, एग्रावेट मीनिंग गलत मीनिंग दे रहा है, है ना। तो यहाँ पे इंप्रूव वर्ड होना चाहिए, as it improves the symptoms of the cold. तो सी आपका आंसर है, गलत तरीके से एग्रावेट वर्ड यूज हुआ है। अब डी देख लेते हैं क्यों सही है। Just a minute. If the reports are well founded, the incident could seriously aggravate relations between the two nations. अगर रिपोर्ट्स बिल्कुल वेल फाउंडेड है, वेल फाउंडेड मतलब बिल्कुल सही आधार वाली, अगर ये रिपोर्ट्स सही हैं तो जो इंसिडेंट है वो सीरियसली एग्रावेट कर सकता है और ख़राब बना सकता है रिश्तों को दोनों कंट्रीज़ के बीच में, दोनों नेशंस के बीच में।
समझ गए ना, सही यूज़ किया हमने। एग्रावेट का मतलब है रिश्तों को ख़राब करना, बिल्कुल सही बात है। अगर रिपोर्ट सही है तो रिश्ते ख़राब हो जाएंगे। चलिए मुलाकात लूँगा कल की वीडियो में। रोज़ आपको यूट्यूब शॉर्ट्स मिल रही हैं सुबह में, एक मिनट में एक वोकेबलरी का वर्ड, एक ईडियम या फ्रेज या फ्रेजल वर्ब है ना, उनको फॉलो करें वोकेबलरी को बेहतर बनाने के लिए। तब तक के लिए साइनिंग आउट।